दोस्तों, हम बात कर रहे हैं norman vincent peale की world famous international best seller book सकारात्मक सोच की शक्ति, the power of positive thinking की। इस किताब में लेखक ने पॉजिटिव सोच की ताकत के बारे में बताया है कि किस तरह हम अपनी पॉजिटिव सोच के द्वारा अपने सेल्फ कॉन्फिडेंस को बढ़ा सकते हैं, कैसे अपनी ज़िंदगी की समस्याओं को सुलझा सकते हैं और कैसे positive thinking की मदद से मनचाही सफलता और खुशियां हासिल कर अपनी ज़िंदगी बदल सकते हैं। दोस्तों, ये वीडियो का पांचवा पार्ट है। अगर अभी तक आपने बाकी पार्ट्स नहीं देखा है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दिया हूं। इस वीडियो को देखने के बाद उसे जरूर देखें। लेखक कहते हैं, अमेरिका के एक बुद्धिमान जेफरन हैं जिन्होंने जीवन के बारे में नियम बताया था, जो कि इस प्रकार था: हमेशा चीजों को चिकने हैंडल की तरफ से पकड़ो, यानी कि किसी काम को करते समय या मुश्किलों का सामना करते समय आप उस तरीके का प्रयोग करें जिसमें न्यूनतम प्रतिरोध का सामना करना पड़े। प्रतिरोध से घर्षण पैदा होता है, इसीलिए आवश्यक है कि घर्षण को कम किया जाए। नकारात्मक नजरिया घर्षण का रास्ता है, इसीलिए नकारात्मकता में बहुत ज्यादा प्रतिरोध होता है। सकारात्मक नजरिया चिकने हैंडल वाली तकनीक है, वही ब्रह्मांड के प्रवाह के सामंजस्य में है, जिससे न सिर्फ घर्षण कम होता है बल्कि इससे सहयोगी शक्तियां भी प्रेरित होती हैं। अध्याय नौ, चिंता की आदत को कैसे छोड़ें, how to break worry habit. चिंता करना एक बुरी आदत है। चिंता हमारे जीवन में पावर और एनर्जी को बहने से रोकती है। चिंता की वजह से कई अन्य बीमारियां जैसे दिल की बीमारी, हाई ब्लड प्रेशर आदि बीमारियों को जन्म देती है और इस बुरी आदत की वजह से इंसान का जीवन भी छोटा हो गया है। जैसे अन्य बुरी आदतों को छोड़ी जा सकती है, वैसे ही चिंता करने की आदत को भी छोड़ी जा सकती है। विश्वास करें, आप चिंता जैसी बुरी आदत को छोड़ सकते हैं। चिंता ही बाद में डिप्रेशन को जन्म देती है। चिंता से व्यक्ति जल्दी बूढ़ा होने लगता है। इसीलिए ठीक ही कहा जाता है कि चिंता चिता के समान है। हम इंसान चिंता के साथ पैदा नहीं होते, लेकिन धीरे-धीरे समाज को देखकर हम चिंता करना सीख जाते हैं, कभी पढ़ाई की, कभी जॉब की और कभी ऑफिस आदि की। लेकिन चिंता को दूर करना पॉसिबल है। इसके लिए शांत रहना सीखें, खुद को रिलैक्स करने की आदत डालें, रोज ईश्वर से विश्वास करने के साथ प्रार्थना करें। लेखक सुझाव देते हैं कि इसके लिए हमें अपने दिमाग को खाली करना होगा, खासकर सोने जाने से पहले। अपने दिमाग से हर वो डर और चिंताजनक बातों को निकाल दें जो आपको परेशान करता है।
और इसमें सकारात्मक बातें डालें, जैसे कि विश्वास, आस्था और साहस के विचार। इस तरह के बातों को जोर से बोलें, ईश्वर मेरी रक्षा कर रहे हैं, इसीलिए मुझे कोई नुकसान नहीं हो सकता। ईश्वर मेरे प्रियजनों की रक्षा कर रहे हैं, ईश्वर मुझे सही फैसले करने का रास्ता दिखा रहे हैं और हर मुश्किल परिस्थिति से बाहर निकाल रहे हैं। डर एक शक्तिशाली विचार है, पर उससे भी शक्तिशाली है आस्था। आस्था हमेशा डर को हरा सकती है। चिंता को पूरी तरह खत्म करने के लिए पहले छोटी छोटी चिंताओं को दूर करें और फिर धीरे धीरे चिंता के मुख्य जड़ को खत्म कर दें। साथ ही यह भी समझें कि चिंता केवल एक मानसिक डर है, उसका हकीकत में कोई रूप या आकार नहीं होता, इसीलिए बेवजह चिंता करने की जरूरत होती ही नहीं है। इसीलिए रोज बोलें, मैंने बेवजह चिंता करना छोड़ दिया है, क्योंकि ईश्वर हमेशा मुझे देख रहा है। चिंता बहुत पावरफुल होती है और हम पर हावी हो जाती है, और यही हमारा सबसे बड़ा डर होता है। इसीलिए हमें हमेशा अपने डर पर काबू रख के चिंता के अगेंस्ट खड़ा होना चाहिए। चिंता की आदत को छोड़ने के लिए लेखक ने कुछ नियम बताए हैं, जैसे अपने आप से कहिए, चिंता एक बहुत ही बुरी मेंटल हैबिट है और मैं भगवान की मदद से किसी भी आदत को बदल सकता हूं। हर सुबह उठने से पहले ये बात कहें कि मुझे अपने ऊपर विश्वास है। इस रूल का उपयोग करके प्रार्थना करें कि मैं और मेरा जीवन मेरे अपने और भगवान के हाथों में है। किसी भी काम का कैसा भी रिजल्ट हो, मैं चिंता नहीं करूंगा, क्योंकि जो भी हो रहा है वो भगवान की इच्छा से हो रहा है और वो अच्छा है। कभी भी किसी भी काम के लिए ये ना कहें कि मैं ये काम नहीं कर सकता, बल्कि ऐसा कहें कि मैं सारे काम जरूर कर लूंगा। हमेशा पॉजिटिव बातें कहने का अभ्यास करें। ऑप्टिमिस्टिक लोगों के साथ दोस्ती करें और ऐसे दोस्त बनाएं जो पॉजिटिव सोचते हों। अध्याय दस, निजी समस्याएं सुलझाने की शक्ति, the power to solve personal problem. दोस्तों, यह जान लें कि लाइफ मुश्किलों का ही दूसरा नाम है। यह न सोचें कि लाइफ में कभी मुश्किलें नहीं आएंगी। साथ ही मुश्किलों को कोई निगेटिव चीज भी ना माने। बहुत से लोग छोटे-छोटे कामों को भी मुश्किल मान लेते हैं, जैसे कोई बिल देना हो, कुछ खरीद कर लाना हो आदि। इसीलिए हर चीज को प्रॉब्लम का नाम ना दे। अगर कोई जेन्युइन प्रॉब्लम आ भी जाए तो उसे सॉल्व करने की कोशिश करें, यह नहीं कि उसके बारे में चिंता करने लगे। चिंता करने से वह प्रॉब्लम हल नहीं होगी। इसकी बजाय यह सोचें कि उस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करना है। दोस्तों से सलाह भी ले सकते हैं। अगर चिंता हो रही हो तो सोचें कि ईश्वर मेरे आसपास ही हैं और वह मेरी प्रॉब्लम को दूर कर देगा।
यही लाइफ को जीने का सही तरीका है। आप प्रॉब्लम्स को डेली लाइफ के काम की तरह लें, इससे आपको कोई चिंता नहीं होगी। हर काम का समय निर्धारित कर लें, तब तक उसके बारे में बेवजह चिंता ना करें। हमेशा पॉजिटिव बोलें, मैं इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकता हूँ, ईश्वर हमेशा मेरे साथ है। परेशानियाँ हमारे जीवन का हिस्सा है और हर परेशानी का कोई न कोई हल होता है। जब ईश्वर हमें कोई परेशानी देते हैं तो वो भी हमारे साथ होते हैं उस परेशानी से बाहर निकालने के लिए। आप ईश्वर को अपना सबसे अच्छा दोस्त समझें और यकीन रखें आप हर परेशानी से बाहर निकल जाएँगे। अपने मन को शांत रखें, तभी आपको सही समाधान दिखाई देगी और आप उस परेशानी को आसानी से सुलझा पाएँगे। जिस तरह आप अपनी परेशानियाँ अपने करीबी लोगों को बताते हैं, वैसे ही भगवान से भी बातें कीजिए और विश्वास रखिए कि वो सुन रहे हैं और आपकी समस्याओं का सॉल्यूशन आपके सामने ही है। ये विश्वास कीजिए कि हर परेशानी का सॉल्यूशन होता है। अपने आप को प्रार्थना और योग के द्वारा शांत रखिए, प्रॉब्लम्स को छोड़ दीजिए। जब सही वक्त होगा तो सॉल्यूशन जरूर मिलेगा। अपनी सारी परेशानियों को साफ तरीके से और सच के साथ एक कागज पर लिखते जाइए और जैसे जैसे एक समस्या समाप्त होती जाए उसे मिटाते जाइए। इससे आपके अंदर सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ेगा और आप अपनी पर्सनल प्रॉब्लम का समाधान आसानी से निकाल पाएँगे। अध्याय ग्यारह, इलाज में आस्था का प्रयोग कैसे करें, how to use faith in healing. दोस्तों, the power of positive thinking के इस अध्याय में norman vincent peale हमें फेथ यानी आस्था की शक्ति से अवगत कराते हुए ये दावा करते हैं कि ईश्वर में विश्वास रखने वाले लोग ईश्वर में विश्वास न रखने वाले लोगों के मुकाबले अधिक खुश और स्वस्थ पाए जाते हैं, क्योंकि ईश्वर पर विश्वास का मतलब है कि आपने अपनी परेशानियों को या यूँ कहें कि खुद को ईश्वर के हवाले कर दिया है और आप अपने सबकॉन्शियस माइंड में यह बात बिठा चुके हैं कि ईश्वर आपके साथ जो भी करेगा वह अच्छा ही होगा। इसीलिए यह अत्यंत आवश्यक है कि आप भी खुश रहने के लिए ईश्वर पर अटूट विश्वास रखें और अपनी सारी परेशानियों को उसके हवाले कर दें। लेखक हमें यहाँ एक नास्तिक व्यक्ति की कहानी बताते हुए कहते हैं कि एक बार एक व्यक्ति बहुत गंभीर बीमारी का शिकार हो गया था। उस पर कोई भी दवाई असर नहीं कर रही थी। तब उसके किसी दोस्त ने उसे एक धार्मिक ग्रंथ पढ़ने को दी और रोज पढ़ने की सलाह दी। वैसे उसे ईश्वर में विश्वास नहीं था, चूँकि बीमार व्यक्ति के पास और कोई चारा नहीं था, इसलिए वह धार्मिक ग्रंथ पढ़ने लगा।
उसे ईश्वर पर विश्वास होने लगा और अब वह ईश्वर से प्रार्थना भी करने लगा और धीरे धीरे चमत्कार हो गया। और वह लाइलाज बीमारी जिसका मेडिकल साइंस के अनुसार कोई इलाज नहीं था, ठीक हो गया। ऐसे और भी लाखों करोड़ों एग्जाम्पल्स हैं जहां ये देखने को मिला है कि आस्था सच में चमत्कार करती है, लेकिन ये तभी पॉसिबल होता है जब इंसान को यकीन हो। इसीलिए अपने अंदर ईश्वर में विश्वास और आस्था का भाव जरूर रखें। दोस्तों, ईश्वर में अपने विश्वास को खुद की हीलिंग के लिए भी लगा सकते हैं और फिर चाहे मेंटल हीलिंग हो या फिजिकल हीलिंग, फेथ बहुत जरूरी होता है। इससे इंसान आगे बढ़ता रहता है। आस्था और विश्वास हमारी सेहत को ठीक रखते हैं। ईश्वर में विश्वास रखने वाले लोग ज्यादा खुश और संतुष्ट पाए जाते हैं। नास्तिक लोग तरह तरह की चिंताओं में डूबे होते हैं। उन्हें अल्कोहल और ड्रग्स आदि बुरी आदतें भी ज्यादा लगती हैं। किसी बीमारी में दवाई के साथ अगर आप ईश्वर से भी प्रेयर करते हैं तो आपकी बीमारी जल्दी ठीक होगी। अध्याय बारह, जब ऊर्जा घटने लगे तो इस स्वास्थ्य सूत्र को आजमाएं। When vitality sags, try this health formula. दोस्तों, आपने ऑब्जर्व किया होगा कि आजकल नई नई तरह की बीमारियां पैदा हो रही है और लोग पहले से ज्यादा बीमार पड़ रहे हैं। लेखक कहते हैं कि इसका सबसे बड़ा रीजन लोगों के अंदर डेवलप हो रही निगेटिविटी है। हेट, जेलसी, एंग्जाइटी कुछ ऐसे निगेटिव इमोशंस हैं जो इंसान की हेल्थ को दिन पर दिन डिटोरिएट करते जा रहे हैं और लोग खराब हेल्थ की वजह से ज़्यादा बीमार पड़ रहे हैं। लेखक के अनुसार लोग इस वजह से बीमार नहीं हो रहे कि वो क्या खा रहे हैं, बल्कि इस वजह से बीमार हो रहे हैं कि लोगों को क्या खा रहा है। और सबसे ज़्यादा लोगों को जो चीज़ खा रही है वो है निगेटिविटी और निगेटिव थॉट्स। निगेटिव थॉट्स की वजह से आपके इमोशंस आप पर हावी होते जाते हैं और आपकी सारी एनर्जी इन निगेटिव थॉट्स के थ्रू बाहर निकल जाती है। यही एनर्जी अगर पॉजिटिव थॉट्स की वजह से निकले तो आप ज़्यादा प्रोडक्टिव बन सकते हैं। इन सब बातों का असर धीरे धीरे आपके गिरते स्वास्थ्य के रूप में देखने को मिलता है। दोस्तों, गुस्सा, नफरत और चिड़चिड़ापन हमारी सेहत के लिए बहुत नुकसानदायक है। इससे हमारा ब्लड प्रेशर बढ़ता है और जिसका हार्मफुल इफेक्ट अभी अभी हमने डिस्कस किया। इसीलिए हमें इन निगेटिव इमोशंस को पॉजिटिव इमोशंस के साथ रिप्लेस कर देना चाहिए। हमेशा शांत रहें, दूसरों से प्रेम से बात करें, खुशी फैलाएं। इससे आप सौ साल तक जिएंगे और स्वस्थ भी रहेंगे। निगेटिव थिंकिंग से हजार तरह की बीमारियां लगती हैं, इसीलिए हमेशा पॉजिटिव ही सोचें। गुस्से से हमेशा बचें। जब बहुत गुस्सा आए तो मुट्ठी बंद ना करें, आवाज भी हमेशा नीची रखें। इसके साथ ही दस बार बोलें, मैं ईश्वर पर विश्वास करता हूं, वो मुझे रास्ता दिखाते हैं। इससे आप कभी भी गुस्सा नहीं करेंगे।
अध्याय तेरह, inflow of new thoughts can remake you, नजरिया बदलकर नए इंसान बने। दोस्तों, ये वीडियो का पांचवा पार्ट है। अगर अभी तक आपने इस वीडियो के बाकी पार्ट्स को नहीं देखा है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, आप उसे जरूर देखें। तो दोस्तों, इस वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल books play को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।